गुड मॉर्निंग बच्चों। आज समाजशास्त्र में हम लोग थर्ड चैप्टर में पढ़ेंगे संस्कृतिकरण। बच्चों, जैसा पिछली क्लास में हमने ये चर्चा किया था कि एम एन श्रीनिवास जी ने भारत में जातियों में परिवर्तन का जब अध्ययन कर रहे थे तो उन्होंने दक्षिण भारत में जाकर के एक मैसूर गांव था, मैसूर नामक स्थान पर रामपुरा गांव था, वहाँ पर जाकर उन्होंने जातियों का अध्ययन किया। तो वहाँ पर उन्होंने पाया कि कुछ निम्न जातियाँ अपनी जीवन शैली को छोड़कर अपने पदों में या अपनी परिस्थितियों में परिवर्तन कर रही हैं। तो ऐसी जातियों के परिवर्तन को उन्होंने एक अवधारणा का नाम दिया जिसका नाम था संस्कृतिकरण। तो ये संस्कृतिकरण की अवधारणा एम एन श्रीनिवास जी द्वारा दी गई है। इन्होंने अपनी पुस्तक एक लिखी थी, religion and society among the Coorgs of South India, अर्थात दक्षिण भारत में कुर्ग एक जाति थी जिसमें धर्म और वहाँ का समाज कैसा था इसका अध्ययन किया था और इसी को इसमें उन्होंने लिखा था। तो एम एस श्रीनिवास जी का कहना था कि संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है, प्रक्रिया का मतलब प्रोसेस, यानी कि जातियों में गतिशीलता की एक प्रक्रिया। तो संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें प्रायः निम्न जातियाँ या मध्य जातियाँ के लोग अपने से उच्च जातियों का, इसमें भी प्रायः वो एम एन श्रीनिवास का कहना था कि प्रायः द्विज जातियों या ब्राह्मण जातियों का जीवन शैली अपनाती हैं, उनका खान पान, उनकी वेशभूषा, उनके कर्मकांडों को अपनाकर वो अपनी परिस्थितियों को समाज में ऊंचा उठाना चाहती हैं। अर्थात निम्न जाति के लोग जो अभी तक अस्पृश्य माने जाते थे, क्यों अस्पृश्य माने जाते थे? क्योंकि उनके कार्य अशुद्ध प्रकृति के थे। मांस मदिरा खाना, शराब पीना, जुआ खेलना, तो इन सारे कार्यों को वो जिनको समाज निम्न कोटि का समझता था उनको वो त्याग रहे थे और जो समाज में उच्च परिस्थिति प्राप्त या उच्च स्थिति प्राप्त जातियां थीं उनकी जीवन शैली को इस आशा से अपना रहे थे कि यदि हम उनकी जीवन शैली को अपनाएंगे तो उनकी तरह हमारा भी समाज में ऊंचा स्थान हो जाएगा। तो इसी प्रोसेस को, इसी प्रक्रिया को एम एस श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण का नाम दिया था। उन्होंने कहा था कि जो जाति का एक नियम था कि जातियों में परिवर्तन नहीं हो सकता, उसका ये एक अपवाद है, यानी कि जातियों में भी गतिशीलता पाई जा सकती है। इसकी कुछ विशेषताएं इसी परिभाषा के आधार पर हम कह सकते हैं। पहली विशेषता तो ये हो सकती है कि ये निम्न जातियों से संबंधित है। दूसरी बात ये कि ये केवल पदमूलक परिवर्तन है, संरचना मूलक परिवर्तन नहीं है। अर्थात इसमें व्यक्ति की केवल परिस्थिति निम्न से उच्च हो जाती है, उसकी जाति नहीं बदल जाती। मान लो कोई या अस्पृश्य जाति का व्यक्ति यदि उच्च जीवन शैली अपना लेता है तो उसको समाज में प्रतिष्ठा भले मिल जाएगी, लेकिन वो अपनी जाति से अलग नहीं होगा, उसी जाति का कहलाएगा। इसे ही कहते हैं कि पदमूलक परिवर्तन, संरचनात्मक परिवर्तन नहीं होता है। दूसरी इसकी विशेषता है कि सामाजिक गतिशीलता की सामूहिक प्रक्रिया है। इसका अर्थ यह है कि किसी भी जाति का कोई एक व्यक्ति संस्कृतिकरण की प्रक्रिया नहीं अपनाता, पूरा का पूरा समूह ऐसा कार्य करता है, इसीलिए कहा गया है सामूहिक प्रक्रिया। नेक्स्ट इसकी विशेषता कह सकते हैं कि ये सर्वकालिक होती है, अर्थात सभी कालों और सभी जगह पर पाई जाती है। जैसे वैदिक काल से लेकर के उत्तर वैदिक काल, उसके बाद मुगल काल, इन सब कालों में या उपनिवेश काल या आज, ये सभी कालों में ये संस्कृतिकरण की प्रक्रिया अर्थात निम्न जातियों का इस आकांक्षा से कि उनका भी समाज में ऊंचा स्थान हो जाएगा, अपने से उच्च जातियों की जीवन शैली का अनुसरण करते हैं। ये सभी कालों में पाया जाता है। अगली विशेषता इसकी हो सकती है कि ये जाति व्यवस्था के सोपान क्रम का विरोधी है।
इसका अर्थ ये है कि आपने बच्चों पढ़ा है जाति व्यवस्था की विशेषताओं में कि इसमें सोपान यानी सीढ़ी नुमा स्तर पाए जाते हैं, निम्न स्तर फिर उससे उच्च स्तर फिर उच्च उससे उच्च स्तर। तो इसमें और आपने ये भी पढ़ा था कि इन सोपानों में कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। तो संस्कृतिकरण की प्रक्रिया इस नियम का विरोध करती है, क्योंकि सोपान में जो निम्न व्यक्ति था वो ऊंचे उठ सकता है अपनी जीवन शैली को बदल करके। तो ये कुछ विशेषताएं थी बच्चों संस्कृतिकरण की। शायद आप लोगों को संस्कृतिकरण अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे प्रभु जाति। तब तक के लिए धन्यवाद।